तो gl master यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे Dream11 women super smash T20 जो Northern Brave women versus Central Hinds women's के साथ होने जा रहा है, जिसका डेडलाइन है दोस्तों कल सुबह साढ़े छः बजे। तो दोस्तों ये मैच जीएल के लिए बेहतरीन मैच है क्योंकि ये पहला मैच है, तो इसलिए हम लोग जीएल और मिनी जीएल के ऊपर ज़्यादातर फोकस करने वाले हैं। तो अगर दोनों टीमों का तुलना किया जाए तो इधर से दोस्तों दोनों टीम लगभग सेम है, लेकिन NBW मतलब नॉर्दर्न ब्रेव जो टीम है ना, थोड़ा सा मेरे को स्ट्रॉन्ग लग रहा है। तो ये, दो, ये दोनों टीमों का बीच में अगर विनिंग चांसेस देखा जाए तो लगभग ये सिक्सटी परसेंट और दोस्तों सेंट्रल हिंड्स को फोर्टी परसेंट चांसेस है मतलब विन करने की। तो दोस्तों दोनों टीमों का जो प्लेयर है ना, तो सारे प्लेयर के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे नए प्लेयर है जो जिसका रिकॉर्ड मतलब उतना कुछ खास नहीं है। बहुत सारे बहुत सारे नए प्लेयर है जिसको मौका शायद नहीं मिलने वाला है। तो जो एक ठीक ठाक मतलब प्लेयर ऑप्शन मिलेगा तो वो हम लोग पिक करेंगे और उसके बारे में हम लोग बातचीत करने वाले हैं। तो दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में भी हम लोग जरूर बात करने करेंगे। तो उससे पहले आप लोगों को एक काम करना पड़ेगा, मेरा यूट्यूब चैनल पर अभी तक जिसने सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे शानदार वीडियो प्रेडिक्शन पाने के लिए, और बेल आइकन को प्रेस करना भूलना मत। और दोस्तों gl master टेलीग्राम चैनल जो है ना वो भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि उधर ही मैं आपका टॉस जीएल टीम प्रोवाइड कर दूंगा जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। लेकिन ज्वाइन करना किस प्रकार का, आप लोग जो मेरा वीडियो अभी देख रहे हो उसका टाइटल को आप लोग क्लिक कीजिए, सीधा डिस्क्रिप्शन पर चला जाएगा, थोड़ा सा नीचे आकर देखिएगा दो ब्लू कलर के लिंक दिया हुआ है, my Telegram channel link, my Telegram group link, दोनों को आप लोग क्लिक करके जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। और दोस्तों इधर से देखा जाए तो दोनों टीमों का कुछ दिन पहले ना ओडीआई मैच हो रहा था, तो उसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा नज़र रखेंगे। उससे हम लोगों को क्या होगा, जो रिसेंटली जो प्लेयर का जो मतलब परफॉर्मेंस है वो हम लोगों को थोड़ा सा मालूम पड़ जाएगा, तो उससे हम लोग को टीम कॉम्बिनेशन बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों देर ना करते शुरू करते हैं। तो दोस्तों इधर से देखिए सेंट्रल हिंड्स का पहले हम लोग कुछ स्कोर कर देखेंगे, जो सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट वुमेन्स नाम के था, पचास ओवर का मैच था। तो इधर से नेटाली डॉट दोस्तों जो एक ठीक ठाक ऑप्शन बना टीम का कैप्टन था, सत्रह रन बनाई थी। जॉर्जिया एटकिंसन एक ठीक ठाक ऑप्शन बन सकती है, इसका रिकॉर्ड ठीक ठाक है। तमसिम न्यूटन दोस्तों उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन ये पार्ट टाइम बॉलिंग करती है, तो वो अगर बॉलिंग करेगी तो इंपॉर्टेंट जरूर बनने वाली है। हन्ना रोबे दोस्तों, हन्ना रोबे एक ठीक ठाक ऑप्शन बने बनेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन के, के बारे में भी आप लोग सोच सकते हो अगर पहले बॉलिंग करेगी इसका टीम, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इसका भी रिकॉर्ड देखिए बहुत ही ज़बरदस्त है, तो बैटिंग सेक्शन सब मिलेगा, सिलेक्शन भी बहुत ही ज़्यादा है। तो बाकी इधर से कुछ खास नहीं है। मेलिसा हैंसन दोस्तों उन्नीस रन बना के गई थी, बाकी दोस्तों इधर से कुछ खास नहीं है। तो बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लेते हैं, और इधर से देखिए हन्ना रोबे को कोई विकेट नहीं मिला, सी ग्रीन को दोस्तों पांच विकेट मिला था, तो ये इंपॉर्टेंट तो जरूर है, पहले बॉलिंग में इंपॉर्टेंट और भी ज़्यादा है। बाकी इधर से देखिए कुछ भी कोई विकेट नहीं गिरा पाई थी, अस्तुति कुमार ने एक विकेट लेके गई थी।
दोस्तों और एक स्कोर कार्ड हम लोग देख लेते हैं। देखिए फिर से ये पहले बैटिंग किया था और तो इधर से नेटली डॉट आठ रन बना गए थे, एटकिंसन तीस और इसके अलावा दोस्तों मिकाइली ग्रेग दोस्तों थर्टी वन रन बनाई थी। बाकी दोस्तों इधर से देखिए रोजमरी मायर, रोजमरी मायर देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों, सेवेंटी टू रन बना गई थी और बॉलिंग भी डालने वाली है, तो बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन बन जाएगी। लेकिन ये ओडीआई मैच है, आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान में रखना चाहिए। तो देखना पड़ेगा बैटिंग ऑर्डर क्या होता है, क्योंकि मतलब जो पिछले सीजन का जो प्लेयर है ना, जो टीम का प्लेयर है, बहुत सारे इधर उधर हो चुका है, तो इसलिए बैटिंग ऑर्डर लगभग चेंजेस होने को देखने को मिलेगा। तो इसलिए हम लोग जरूर देखेंगे जो फाइनल लाइनअप आता है और फाइनल जो टॉस अपडेट आएगा उसके बाद हम लोग टीम कॉम्बिनेशन और भी शांत तरीके से बना लेंगे और जरूर मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा जो बैटिंग ऑर्डर कैसा होने वाला है, ठीक है। बाकी दोस्तों जैसे देखिए डिवोन सर ने फोर्टी वन रन बनाई थी और बॉलिंग परफॉर्मेंस इधर से देख लेते क्या हुआ था। देखिए इधर से हन्ना रोपे को तीन विकेट मिला था, ग्रीन को दो विकेट और डेवोन सर को एक विकेट मिला था और किसी ने भी विकेट नहीं गिरा पाई थी। लेकिन देखिए रोजमरी मायर दोस्तों आठ ओवर नौ ओवर बॉलिंग डाली थी, तो इंपॉर्टेंट जरूर बनने वाली है। तो दोस्तों जैसे अभी हम लोग नॉर्दर्न ब्रेव का जो प्लेयर है उसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा नज़र रखेंगे। देखिए जो स्कोर कार्ड है, तैस वेकिन दोस्तों तीन तीन रन बनाती थी, नैन्सी पेटल दोस्तों छः सोलह रन बनाती थी, सी गुर्रे दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, फर्स्ट बैटिंग में हम लोग जरूर कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके जा सकते हो। इसके लिए दोस्तों जेस वाटकिंग जो एक शानदार ऑलराउंडर है दोस्तों, बैटिंग बॉलिंग दोनों सब लोगों को पॉइंट देके जाएगी, एक स्पिन बॉलर है, ठीक है। बाकी इधर से इमर रिचर्डसन दोस्तों टीम का कैप्टन थी, उतना कुछ खास बैटिंग नहीं है लेकिन बॉलिंग भी डालेगी, अगर बॉलिंग डालेगी तो इंपॉर्टेंट जरूर रहने वाली है। होली टॉप दोस्तों बारह रन बना के गई थी और किसी ने उतना कुछ खास इधर से नहीं थी, डोनेस ने बाईस रन बना के गई थी। बाकी इधर से बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लेते क्या हुआ था, तो इधर से देखिए नैन्सी पटेल को एक विकेट मिला था, जेस प्रसाद को एक विकेट, नाइट को एक विकेट और डोनेस को दोस्तों चार विकेट दोस्तों मिला था। इसका सिलेक्शन तीन चार परसेंट के आसपास है। जेस वाटकिन देखिए तीन विकेट लेके गई थी। तो जेस वाटकिन दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सेफ और सटीक अगर आप लोग चाहो तो जेस वाटकिन होगी। उसके अलावा दोस्तों नैन्सी पटेल भी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन बनेगी। दोस्तों और स्कोर कार्ड हम लोग देख लेते हैं। देखिए इससे पहले बॉलिंग किया था तो इधर से नैन्सी पटेल को एक एक विकेट मिला था, सॉरी दो सॉरी दो विकेट मिला था। बाकी दोस्तों इधर से देखिए बाउचर को एक विकेट और जेस प्रसाद को तीन विकेट, नाइट को दो विकेट, डोनस को इस बार विकेट नहीं मिला तो वाइट को सिर्फ एक विकेट मिला था। तो जब चेस करने के लिए आया था तो इधर से देखिए विकेट ने दोस्तों दस रन बना गए थे, नैन्सी पटेल फोर्टी सिक्स, केटलिन गुर्रे दोस्तों देखिए फोर्टी सिक्स ये भी बनाई थी, तो इंपॉर्टेंट जरूर है। जेस वाटकिन ने चौदह रन बना के गई थी। इधर से लोज लूसी बाउचर ने तेईस रन बना के गई थी।
दोस्तों और स्कोर कर हम लोग देख लेते हैं। नैन्सी पटेल इस पर ओपनिंग में आई थी, देखिए सत्तर रन बना के गई थी। और बेजिन डेनहोट दोस्तों ये इंपॉर्टेंट जरूर है, ये इसका बैटिंग बहुत शानदार है दोस्तों, बहुत शानदार इनिंग्स बिल्ड करके जाती है। तो ये अगर इसको मौका मिलेगी तो इंपॉर्टेंट जरूर है, हम लोग पिक करके जाएंगे। केटलिन गुर है दोस्तों फोर्टी सिक्स रन बना के गई थी, जेस वाटकिन ने फोर्टी वन। तो ये दोनों प्लेयर दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में गुजर रही है, तो जरूर हम लोग इसको पिक करने वाले हैं। बाकी दोस्तों इधर से इमा रिचर्डसन इस बार बहुत शानदार स्कोर करके गई थी, फिफ्टी सेवन रन, हॉली टॉप ने अठारह रन बना के गई थी। बॉलिंग परफॉर्मेंस देख इधर से देख लीजिए, जेस वाटकिन दोस्तों फिर से तीन विकेट लेके गई थी, नाइट ने दो विकेट और डोनेस देखिए दो विकेट लेके गई थी, जेस प्रसाद ने एक विकेट लेके गई थी। तो जेस प्रसाद दोस्तों हर वक्त एक दो करके विकेट लेके गई थी, नैन्सी पटेल इस बार विकेट लेस गई थी। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ हम लोग नहीं देखेंगे, सीधा टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे। रिसेंटली जो प्लेयर का परफॉर्मेंस है हम लोग देख चुके हैं, तो टीम कॉम्बिनेशन बनाने में और भी ज़्यादा हेल्प होने वाली है। तो दोस्तों उससे पहले आप लोग जरूर एक काम कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना भूलना मत। तो दोस्तों इधर से देखिए, पहले अगर नॉर्दर्न ब्रेव का जो इंपॉर्टेंट प्लेयर अगर हम लोगों को पिक करना चाहिए तो हम लोग किसको पिक करेंगे। देखिए इन डॉट जो है ना एक ठीक ठाक ऑप्शन दोस्तों है, ये इसका बैटिंग ठीक ठाक है, ठीक है, लेकिन अभी उतना कुछ हम मतलब परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही है। लेकिन बेजिन डेनहोट दोस्तों इसको अगर मौका मिलेगी ना तो ये बहुत शानदार बैटिंग करके जा सकती है, बहुत शानदार स्कोर कर सकती है, ठीक है। तो इसलिए इसके ऊपर हम लोग जा सकते हैं। लेकिन बैटिंग सेक्शन में दोस्तों गुर्रे को हम लोग पिक करेंगे, एम ग्रेग को हम लोग पिक करेंगे। इस कार्टिस दोस्तों उतना कुछ खास अभी बैटिंग नहीं कर पा रही है, उतना कुछ अच्छा फॉर्म में नहीं है। तो इधर से दोस्तों देखिए के टी न्यूटन, टी न्यूटन दोस्तों एक ठीक ठाक ऑप्शन बनेगी, अगर बॉलिंग करेगी तो इंपॉर्टेंट जरूर है, क्योंकि ये बॉलिंग डालते मतलब पार्ट टाइम बॉलिंग डालती है, ठीक है। के टॉमलिंसन उतना कुछ खास इधर से नहीं है। और इधर से बैटिंग सेक्शन से बहुत सारे नए प्लेयर है दोस्तों, इसको मौका मिलना बहुत ही टफ है, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से अट्टा पट्टू आप लोग तो जानते हो इसके बारे में, इधर से पहली बार ये मैच खेल रही है इस सीरीज, तो इसको हम लोग पिक करेंगे, वाटकिन को पिक करेंगे। नैन्सी पटेल जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से हम लोग को पॉइंट देके जाएगी, जे एटकिन जी एटकिंसन भी बॉलिंग से पॉइंट देके जाएगी। और दोस्तों जिसके बारे में हम लोग बता रहे थे एम डोनेस पहले बॉलिंग में दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बनेगी हर मैच में दोस्तों, देखिए एक दो करके विकेट लेके गई थी, तो इसको हम लोग अभी के लिए पिक कर रहे हैं, बाकी इधर से और किसी को पिक नहीं करेंगे। इधर से दोस्तों एफ डेवोन से अगर खेलेगी तो हम लोग बाकी देखेंगे बाद में। इस इधर से दोस्तों हन्ना रोबी जो बैटिंग से भी पॉइंट देके जाएगी, सी ग्रीन हर वक्त एक दो करके विकेट लेके जाए जा रही थी। इसके अलावा दोस्तों रसबेरी मायर दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों सब लोगों को पॉइंट देके जा सकती है। इधर से के नाइट भी दोस्तों हर वक्त ये विकेट लेके जा रही थी। जे प्रसाद, ये सारे प्लेयर दोस्तों इंपॉर्टेंट, लेकिन किसको मौका मिलेगी किसको नहीं तो ये तो हम लोग अभी के लिए नहीं बता पा रहे हैं, तो इसलिए अभी के लिए जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों इसको हम लोग पिक करना कर रहे हैं। तो इधर से दोस्तों आप लोग चाहो तो बाउचर को ट्राई कर सकते हो, मायर को ट्राई कर सकते हो, हंसन को ट्राई कर सकते हो, नाइट को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों जे प्रसाद को ट्राई कर सकते हो अगर इसको मौका सारे प्लेयर को मिलेगी तो, ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग क्या करेंगे, इधर से विकेट कीपिंग सेक्शन से बेजिन डॉन हॉट को पिक कर लेते हैं और बॉलिंग सेक्शन से आप लोग दोस्तों हम लोग इधर से के नाइट को अभी के लिए मैं पिक कर रहा हूं। तो ये टीम कॉम्बिनेशन अभी के लिए बन रही है। तो अगर ये टीम कॉम्बिनेशन तब शानदार तरीके से काम करेगी अगर CH-W का टीम पहले बॉलिंग करेगी तो। तो दोस्तों इधर से देखिए हन्ना रोबे और सी ग्रीन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, विकेट टेकर बॉलर भी है और दोस्तों बैटिंग से भी आप लोगों को पॉइंट देके जा सकती है, तो इसलिए दोस्तों इधर से इंपॉर्टेंट है। बाकी दोस्तों जो सेफ और सटीक कैप्टन वाइस कैप्टन का चॉइस है दोस्तों, ये तीनों प्लेयर कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन बन जाएगी, ठीक है। तो ये काम आप लोग कर सकते हो, कैप्टन सी अटापटू को और वाटकिंग को दोस्तों आप लोग वीसी देके जा सकते हो, नहीं तो इसको कैप्टन इसको वीसी जरूर आप लोग ट्राई कर सकते हो। बाकी ये भी काम कर सकते हो, अटापटू के साथ एक बार नैन्सी पटेल को कॉम्बिनेशन बनाओगे तो बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी। बाकी दोस्तों इधर से एक बार इसको, एक बार इसको, और नहीं तो वाटकिन के साथ एक बार आप लोग इसको और इसको एक बार कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेशन में यूज़ कर लीजिएगा। और एक बार आप लोग क्या करोगे, देखिए इधर से वाटकिन को आप लोग कैप्टन बना दीजिए, बाकी अटापटू को एक बार बीसी बना दीजिए और नैन्सी पटेल को एक बार बीसी जरूर ट्राई कर लीजिएगा। ये चार पांच कॉम्बिनेशन में आप लोग प्लेयर रोटेशन कैसे कर सकते हो, डोनेस को आप लोग ड्रॉप कर सकते हो अगर डोनेस को मौका नहीं मिलेगा इसके जगह, और दोस्तों एल बाउचर को मौका मिलेगा तो एल बाउचर को आप लोग ट्राई कर सकते हो, और नहीं तो दोस्तों जे प्रसाद का मौका मिलेगा तो जे प्रसाद को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों इधर से एम हंसन एक ठीक ठाक ऑप्शन बन सकती है, ये भी बैटिंग थोड़ा बहुत कर लेते हैं लेकिन बॉलिंग शानदार करती है, ठीक है। तो अभी के लिए मैं इसको ही पिक कर लेता हूँ एम डोनेस को, ठीक है। ये सारे प्लेयर दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके दोस्तों ये प्लेयर सी गुर्रे, अटापटू, वाटकिंग, नैन्सी पटेल, ये पांचों प्लेयर बहुत ही ज़बरदस्त है, इंपॉर्टेंट है। और हन्ना रोबे, सी ग्रीन, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सातों प्लेयर को आप लोग ड्रॉप बिल्कुल भी मत कर कीजिएगा, ठीक है। जो भी कंडीशन हो, बैटिंग बॉलिंग जो भी, जो टीम जो पहले बैटिंग जो पहले बॉलिंग जो भी करे, तो ये सातों प्लेयर को आप लोग जरूर आ, मतलब फिक्स्ड रखोगे। बाकी जो चारों प्लेयर दोस्तों, ये चारों प्लेयर के ऊपर आप लोग मतलब रोटेशन में यूज़ कर सकते हो, मतलब दोस्तों आप लोग एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो ये चारों प्लेयर की जगह आप लोग किन किन प्लेयर को आप लोग ट्राई कर सकते हो वो एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों ये जो चार प्लेयर में मैं एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए कहा था ना, वो चारों प्लेयर की जगह आप लोग एन डॉट, इम्मा रिचर्डसन, इसके अलावा दोस्तों हनसेन, एल बाउचेर, ए रोजमेरी मायर और दोस्तों जे प्रसाद, ये सारे प्लेयर को आप लोग रोटेशन में यूज़ कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन तीन से चार जो प्लेयर में दिया था ना, वो तीन चार प्लेयर को आप लोग यूज़ कर लीजिएगा। और बाकी टीम कॉम्बिनेशन जितना भी आप लोग बना रहे हो ना, तो उधर से दोस्तों ये सारे प्लेयर को एक एक करके यूज़ कर सकते हो। ये सारे प्लेयर दोस्तों जेल के लिए बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी, क्योंकि इसका सिलेक्शन कम है, इसके ऊपर किसी भी किसी का भी ध्यान नहीं रहेगा। तो ये सारे प्लेयर के ऊपर अगर दो प्लेयर मतलब ड्रीम टीम पे आ जाएगी ना, आप लोगों को जीएल जरूर आएगी। तो पहला मैच है दोस्तों, किसी को पता नहीं है कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं। तो आप लोगों को मैं रिसेंटली जो ओडीआई का मैच का स्कोर कार्ड में दिखाया हूँ उससे आप लोगों को जरूर हेल्प मिलने वाली है टीम कॉम्बिनेशन बनाने में। कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है वो भी हम लोग आप लोगों को मैं बता चुका हूँ। तो जरूर आप लोग शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना लोगे, ठीक है। तो दोस्तों अगर हेल्प मिला है तो जरूर आप लोग कमेंट पे बता दीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप लोगों दोस्तों के साथ मेरा वीडियो को, मेरा चैनल को शेयर करना बिल्कुल ना भूले और दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।